गुपी में बीजेपी ने फिर से लहराया जीत का परचम सीम योगी की अगवाई में लगातार दूसरी बार सत्ता में वापसी बीजेपी को दो तिहाई बहुमाद गुरकपूर सीट से सीम योगी की वड़ी जीते एक लाग से जादा वोट से जीते योगी आरतराद कैनिडेट शुभावती उपिंद्र दत्र शुकला को 48,758 वोट मिले जीत के बाद सीम योगी ने जनता का किया धन्यवाद पहली बार बीजेपी ने नौ सीटों पर फते हासिल की गुरकपूर ग्रामीड सीट से बीजेपी प्रत्याशी विपेंड सिंग ने जीता चुनाओ स्पी के उमीडवार विजय बहादुर रियादव को 24,000 वोटों के मार्जन से राया गुरकपूर जिले की चिलू पार सीट पर बीजेपी उमीडवार राज़ेश्टर पार्ठी ने दर्ज की जीत राज़ेश्टर पार्ठी को 96,777 वोट मिले उत्रप्रदेश विदानसवा चुनाओ में बीजेपी की सहयोगी निशाद पार्ठी को 6 सीटों पर मिली जीत निशाद पार्ठी ने 16 सीटों पर उतारे थे अपने प्रत्याशी संजय निशाद के बेटे सर्वा निशाद ने 14 सीट से दर्ज की जीत पीजेपी गटवंदन की पार्टी अपना दल एस ने विदान सवा चुनाव में दर्श की भारी जीत पार्टी के बारा उम्मीद वारों को मिली जीत के बाद अनुप्रिया पट्रेल निकिया धन्यवार पतेपुर जले की मैथपूर सीट बिंदकी विदान सवा पर बीजेपी गटवंदन ने किया कबजा अपना दल के प्रत्याशी और मंत्री जय कुमार सिंग ने हासल की जीत लपनों के सरोजनी नगर सीट पर बीजेपी के राज़ेशुवर सिंग ने जीता चुनाओ 56,000 वोटों के अंतर से समाजवारी पार्टी के उम्मीदवार हविशेक मिश्रा गोहर आया लपनों पूर्व सीट पर बीजेपी के आशु तोष्ट अंडन ने जीत की दर्जव एसपी प्रत्याशी अनुराग भदोरिया को और सथ हजार से अधिक वोटों के बड़े अंतर से राया सीट पर बीजेपी के आशी स्विना और कॉंगरेस के मनुश दिवारी को मिली करा योगी सरकार में मंत्री रहे नेता प्रजेश पाठक ने लखनों केंट सीट से जीता चुनाओ एसपी के सुरेंदर सिंग गांधी को दी शिकस्त प्रजेश पाठक ने 49,000 से अधिक वोटों से हासल की जी गाज़बाद सदर सीट से बीजेपी प्रत्याशी अतुल गर्ग ने दर्ज की शांदार जीत अतुल गर्ग ने समाजवादी पार्टी के विशाल वर्मा को एक लाख से अधिक वोटों से हराया नुएडा से बीजेपी के पंकस सिंग की रिकॉर्ड जीते एकला 49,000 वोट से जीते पंकस सिंग कॉंगरेस की पंकुडी पाठक और समाजवादी एरा आरेलडी के उमीदवार सुनील चौदुरी को दी कड़ी शिकस सुनील चौदुरी को सीट पर मिले 58,401 वोट कॉंगरेस की घड़ में बीजेपी का परचम रायवरेली सदर सीट से बीजेपी की अदिती सिंग 7,000 वोटों से जीती अदिती सिंग ने इस सीट से SP के अईरपी सिंग और कॉंगरेस के सिंग को भारी मतों से हराया मैंपुरी की करल सीट पर दोड़ी साइकल एसपी अध्यक्ष अखलेश शादो जीते बीजेपी के एसपी सिंग बगहेल को दी करारी शिकस्त अखलेश शादो ने 77,000 से अधिक वोटों से एसपी सिंग बगहेल को हराया वरणसी की दक्षर सीट से वीजेपी प्रत्याशी नीलकंट तिवारी ने दर्ज की जीत नीलकंट तिवारी ने अपने जीत का श्रे पिम मोदी और सिम योगी को दिया वरणसी की पिंडरा सीट वार बीजेपी का कबजा बीजेपी प्रत्याशिय अवदेश सिंग ने दर्ज की जीत बोले अधूरे कामों को पास साल में पूरा करने की करेंगे तोशिश वरणसी की सबसे वड़ी सीट कैन्ट में भी भारतिय जन्ता पार्टी की सौरव शिवास्तव ने हासल की जीत बास साल में तमाम वादों को पूरा करने का दिया भरोसा वरणसी की शूपूर सीट से बीजेपी प्रत्याशी अनिल राजवर की जीत उन्होंने सुभास्पा प्रमो कोपी राजवर के बेटे अरविंद राजवर को 27,687 वोटों से अराया मतुरा में बीजेपी प्रत्याशी और केबिनेट मंतरी शिकांद शर्मा को मिली शेंदार जीट शिकांद शर्मा ने मतुरा की जनता का जताया भार मतुरा वरंदावन विदान सवा से जीत हासल करने के बाद शीकान शर्मा ने बांके बिहारी मंदर में की पूजा आर्चना, दर्शन पूजन करके सुख समरद्दी और आरोग की कामना की मतुरा के च्वाता सीट से बीजेपी प्रत्याशी लक्ष्मी नारायर ने हासल की जीत स्पी आरल्डी गटवंदन प्रत्याशी तेजपाल सिंग को किया पराज़ इटावा की जस्वन नगर से शुपाल सिंग यादों ने रिकॉर्ड डबे हजार से जादा मतु से जीत दर्श की कहा कि स्पी विपक्ष की जिम्मेदारी निभाएगी आगामी चुनाओ को लेकर पार्टी बेहतर तैयारी करेगी रामपूर में आजम خान के गड़ को नहीं भेथ पाई बीजे पी सुअर सीट से आजम के बेटे अबदुला आजम की जीत, अबदुला आजम ने काजिम के बेटे हमजा को दी माग सीतापुर के अरगाउं सीट पर बीजेपी उम्मिद्वार सुरेश राही की जीत सुरेश राही ने अपने निकट्सम प्रत्युद्वन्दी समाजवादी पार्टी के राम हित भारती को तक्रीवन 40,000 वोटों से दिशिराज अगरा की सबी सीटों मर इस बार खिला कमल अगरा चावनी से बीजेपी प्रत्याशी डॉक्टर जीयस धरमेश ने दर्ज की जीत अगरा ग्रामीर से बीजेपी प्रत्याशी बेबी रानी मौर्या ने दर्ज की शांदार जीत 1,6,000 वोटों से दर्ज की है जीत देवरिया सदर सीट से वीजेपी प्रत्याशी शलब मड़त्र पार्टी ने एक लाग छै हजार से जादा वोटों से दर्च की है जीत जीत के बाद पार्टी कारिकरताओं ने मनाई खुशी देवरिया के पतर देवा सीट पर वीजेपी के दिगज नेता और मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने दर्च की अपनी जीत उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वन दी स्पी के ब्रह्म शंकर ट्रिपाटी को 28,000 से लिगोट से आराया प्रियागराज बश्यम से सिदार्टना सिंग ने दर्च की जीत सिदार्टना सिंग ने जीत कश्रे पियम मोदी और सियम योगी को दिया प्रियागराज श्याद अक्षर विदान सवा सीट से कैमिनेट मंतरी नंदु गुपाल गुपता नंदी ने जारी रखी अपनी जीत स्पी प्रत्याशी रहीश चंदर शुकला को 26,417 मतों से दी शिकस बीजेपी छोड़कर साइकल पर सवार हुए दर्म सिंग सैनी को साहरनपुर की नकूर सीट से मिली भारी हार मुस्लिम बाहुल सीट पर बीजेपी प्रत्याशी मुकेश शोधरी ने दर्म सिंग सैनी को 315 वोटों से रहाया मुस्लिकी 4 सीटों में से 3 पर समाजवादी पार्टी का कबजा घोसी विधान सवापार एसपी उमीदवार दरासिंग चोहान ने दर्ज की जीत बीजेपी से एसपी में शामल हुएते दरासिंग तारा सिंग चोहान ने बीजेपी के वर्तमान विदाएक विजए राजबर के खिलाब 22,000 से अधिक वोटों से जीत हासिल की बागेश्वर दिरे की दोनों सीट पर वीजेपी की जीत बागेश्वर 47 सीट में वीजेपी विदाएक चंदन रामदास ने दर्श की जीत कॉंग्रिस पार्टी के रंजी दास को 12,141 मतों से हराया कपकोट सीट में वीजेपी के सुरेश गड़िया को मिली विजेए कानपुर की माराज़ पूर सीट से बीजेपी के वरिश्ट नेता सतीश महाना ने दर्श की बड़ी जीत स्पी के फते बहादुर गिल को 82,000 से अधिक वोटों से हराया लगातार आठवी बार जीत का पहनता आज गाजिपुर जिले की जहूराबाद सीट से सुभासपा देक्ष उंपरकार राज़वर ने दर्श की जीत भाजपा के काली चरण राज़वर को हराया पुर्वान्चल के वलिया की सदर सीट से मंत्री स्वाती सिंग के पती दयाशंकर सिंग को मिली जीत दयाशंकर सिंग ने स्पी के नारत राय को अरा कर धर्ज की जीत सिदार्टनगर जुले के इटवा विदान स्वा सीट से बेसिक शिक्षामंती सतीश दुएदी को मिली हार स्पी प्रत्याशी माता प्रसाद पांडे ने 1526 वोटों से हराया सिराथु से आरे डिटी सीम केशो प्रसाद मौरिया स्पी गठबंधन की प्रत्याशी पलवी पेटेलने केशो मौरिया को साथ हजार से ज़ादा वोट से हराया हार के बाद बोले के पी मौरिया जनता के फैसले को बेरम्नता पूर्वाक सुई कार करता हूँ फाजिल लगर से स्वामी प्रसाद मौरिया की करारी हार बीजेपी के सुरिंद्र खुश्वा ने 45,000 से ज़ादा वोट से दीमाद चुनाओ से ठीक पहले मंत्री पत से सीफा दे कर स्वामी प्रसाद मौरिया ने छोड़ी थी बीजेपी फीट कर बोले जनादेश का करता हूं सम्मार फाजिल लगर सीट से स्वामी प्रसाद मौरिया हार गए उन्होंने कहा वो चुनाओ हारे हैं हिम्मत नहीं उत्रकंड में फिर खेला कमल सत्तर में सैतालिस सीटों पर बीजेपी की जीट कॉंगरेस को ने स्वामी प्रसाद के उम्मिद्वारों को सिरे सिनकारा पुशकर धामी हरी श्रावत करनल अजे को ठ्याल नहीं बचा पाया अपनी सीट उत्रकंड के सीएम पुशकर सिंग धामी खटीमा से आरे कॉंगरेस के भोवन कापड़ी ने 6,000 वोट से धामी को हराया उत्रकंड में पूर्वा सीएम अरी श्रावत को बड़ा जटका लाल कुआ सीट से हारे अरी श्रावत बीजेपी के मोहन बिश्ट ने हराया नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंग ने जीट के बाद जनता का जताया आभार कहा विपक्ष में रहकर जनता की आवाज उठाने का काम करें